हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है यह हम करने वाले हैं। आज शाम आपके जो पार्टनर हैं वो अपने दोस्तों से क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक ये है और क्या बातें कर रहे थे और जिन लोगों से बातें कर रहे थे वो लोगों का क्या कहना है, उन लोगों ने क्या कहा और सजेशन दिया या जो बात हुई उसके अनुसार से आपके पार्टनर का क्या रिएक्शन रहा, ये सारी चीज़ें हम आज की अपनी इस रीडिंग में कवर करने वाले हैं। तो सो ध्यान रखिएगा <laughs> कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। ओके, सो आप लोग रिज़ल्ट देख रहे हैं, रेमेडी एंड रिचुअल्स का रिज़ल्ट आ रहा है। लोगों को जो है उनके पर्सन का कॉल, मैसेज या फिर कहे तो शादी फिक्स हो रही है। तो अगर आपको भी करवाना है कोई रेमेडी, कोई रिचुअल, तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, या आप मुझसे पर्सनल टैरो रीडिंग लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। गाइड करें एंजल्स। ओके, गाइड करें। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर किससे क्या बातें कर रहे हैं? पेज ऑफ कप्स का कार्ड आया है, चलो रखते हैं। Seven of cups, seven of wheel. Sign बता देती हूँ आपको, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Temperance, okay, five of swords, Gemini, Libra, Aquarius. Bottom of the deck है the emperor का कार्ड, ठीक है। सो, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कार्ड में कि देखिए आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन डीपली बात कर रहे हैं, ठीक है, काफ़ी डीपली बात कर रहे हैं। और जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर हो सकता है कि अपने से किसी यंग पर्सन से बातें कर रहे हो, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि किसी यंग पर्सन से आपके पार्टनर बातें कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है, जो भी हैं, इनके बचपन के दोस्त हो सकते हैं या कोई ऑनलाइन पर्सन हो सकता है जिससे ये पर्सन बातें कर रहे हैं, ठीक है, आज की शाम। ओके, सो क्या बातें कर रहे हैं?
मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं, ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि यार मैं तो बहुत परेशान चल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान। पता है क्यों? मेरी लाइफ में, मेरी लाइफ में ये बहुत ही टफ टाइम है जब मैं ये सारी सिचुएशंस को फेस कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा मेरी लाइफ में टफ टाइम है ये। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ बिल्कुल भी कि मैं क्या करूँ, मैं अपने रिलेशनशिप को सही करूँ, अपने आप को सही करूँ, किसे किसे सही करूँ, मैं किसे क्या करूँ। लाइफ जो है ना मेरी बहुत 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 प्रॉब्लमेटिक होती चली जा रही है। मेरी लाइफ मुझसे कहीं ना कहीं मेरा रिश्ता या मेरा नाता ही मुझसे जोड़ रही है, मुझसे तोड़ रही है, मुझे ऐसा फील हो रहा है। इतने ज़्यादा लोग हैं, इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन है, इतनी ज़्यादा जो निगेटिव एनर्जी है ना काफ़ी परेशान कर रही है मुझे, सच में निगेटिविटी काफ़ी परेशान कर रही है। मुझे ऐसा लगता है ना जैसे कि मतलब मुझे ना इतनी निगेटिविटी मतलब मिल रही है कि मैं एकदम से परेशान हो गया हूँ। लाइफ में बहुत सारी कुछ चीज़ें देखी हैं, लाइफ में बहुत सारी कुछ चीज़ों को देखा है, फील किया है, बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं, बट कहीं ना कहीं ना वो सारी चीज़ों से मैं खुद को हटा देना चाहता हूँ। मेरी लाइफ में आज एक छोटी सी बात को लेकर के मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हुई और उसी छोटी सी बात को बढ़ावा देते देते बहुत बड़ी बात हो गई। मैं देखो, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि मैं ही गलत हूँ या मैं ही सही हूँ, मैं ऐसा भी नहीं कह रहा, लेकिन जो हुआ वो गलत हुआ। मेरे और मेरे पर्सन के लाइफ में जो भी हुआ वो बहुत गलत हुआ। मैंने कन्फ्यूज़न में आकर के, मैंने दूसरों की बातों में आकर के, किसी की बातों से मैनिपुलेट होकर के मैंने उसके साथ ऐसा कर दिया। उसको ऐसे वर्ड्स बोले ना जो तुम सुन नहीं सकते हो, तुम्हें भी सुनो, तुम भी सुनोगे ना तो तुम्हें गुस्सा आएगा। ऐसे वर्ड्स मैंने उसको बोले हैं। मुझे बहुत हैरानी हुई है, मैं मैं सच में कह रहा हूँ कि मुझे बहुत हैरानी हुई है कि आखिर ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है, ये सारी चीज़ें मेरे साथ ही क्यों हो रही हैं, या मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ किसी के साथ। मुझे ऐसे वर्ड्स का यूज़ नहीं करना चाहिए। उसने मुझे एक थप्पड़ मारा नहीं है, बस बहुत है, ये ही मेरे लिए बहुत है, क्योंकि मैंने उसका इंसल्ट बहुत ज़्यादा किया है, उसकी कभी वैल्यू नहीं की। मैंने कभी भी उससे जो है ना ये नहीं कहा कि मैं तुम्हारे लिए ये ला देता हूँ, तुम्हारी खुशियाँ मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। मैंने उसे ये नहीं कहा, बिल्कुल भी नहीं कहा। इसी बात का मुझे आज दुख हो रहा है कि मैंने उसे ये सारी बातें नहीं करी और उससे जो प्यार का बंधन होता है वो प्यार वाला बंधन मैंने उसके साथ निभाया ही नहीं।
मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। ये जो पर्सन है क्लियर बातें कर रहे हैं कि ये बहुत परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशान। ये पर्सन कहते हुए क्लियरली दिखाई दे रहे हैं कि यार मैंने जो भी किया था, जैसा भी किया था, मैंने सोच समझ के किया था कि मैंने मैंने सोचा था कि कुछ होगा, कुछ बेहतर होगा, कुछ अच्छा होगा, कुछ कुछ तो बेहतर होगा जिससे मेरी ज़िंदगी में बदलाव आएगा, कुछ तो ऐसा होगा जिससे मैं भी काफ़ी पॉजिटिव हो पाऊँगा, कुछ तो ऐसा होना चाहिए ना जो कि लाइफ चेंज करने वाला हो, लाइफ चेंजेबल हो। सच में मैं चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में कुछ तो ऐसा होना चाहिए, कुछ ऐसा ज़रूर होना चाहिए जिससे मेरी ज़िंदगी में बहुत बदलाव आने चाहिए, बहुत ज़्यादा बदलाव, और ऐसे बदलाव जिससे मैं भी एक्सपेक्ट नहीं करता। मैं अपनी लाइफ में, मैं अपनी सिचुएशन को देखते हुए मैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे दिल में, दिमाग में बहुत सारी बातें चल रही हैं, एकदम से मैं बहुत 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 डीपली एकदम से तकलीफ़ को फ़ील कर रहा हूँ। तुम समझ सकते हो मेरी फीलिंग्स को, मेरे इमोशंस को, शायद तुम नहीं समझ सकते, लेकिन जो मेरे अंदर चल रहा है वो मैं ही जानता हूँ कि मेरे अंदर चल क्या रहा है, मेरे अंदर ये सारी चीज़ें हो क्या रही हैं, मेरे अंदर ये चीज़ें क्यों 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 हो रही हैं। मेरे अंदर बदलाव होना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि मैं उसके साथ रिलेशनशिप को आगे लेके जाऊँ, उसको प्रपोज़ल दूँ, लेकिन मेरे अंदर की हिम्मत कहीं ना कहीं टूट गई है। मैं अपने आप को संभालने में लगा हूँ, मैं अपने आप को संभाल रहा हूँ, मैं अपने आप को, अपनी सिचुएशन को संभाल रहा हूँ। मुझे लगता है ना कि मैं उसके बगैर कैसे रह पाऊँगा यार, कैसे कैसे मैं जी कैसे पाऊँगा। मुझे तो उसके बगैर रहने की आदत भी नहीं, मुझे तो उसके बगैर कुछ भी करने की आदत नहीं, मैं कैसे कर पाऊँगा, मुझे कुछ आइडिया नहीं मिल पा रहा है क्या होगा आगे, फ्यूचर कैसा होगा, मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि फ्यूचर क्या है और फ्यूचर में जो चीज़ें चल रही हैं वो क्या है, कुछ भी आइडिया नहीं लग रहा है। मैं एकदम से तकलीफ़ में, एकदम से दर्द में आ गया हूँ कि मुझे क्या करना होगा, मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करने के अपने लाइफ को आगे लेके जाना चाहिए, अपने रिलेशनशिप को आगे लेके जाना चाहिए। क्योंकि ये जो पर्सन है बार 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 कहते हुए दिखाई दे रहे कि मुझे उसके साथ बैलेंस बनाना है, मुझे उसके साथ रिश्ता जो है ना सही करना है, क्योंकि टेम्परेंस है तो टेम्परेंस हमेशा बात करता है रिलेशनशिप में ग्रोथ की, रिलेशनशिप के सही होने की, रिलेशनशिप के बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने की। ये, ये जो है ना, ये पर्सन बातें करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी डीपली बातें कर रहे हैं कि यार ये रिश्ता ना कहीं ना कहीं मेरे वजह से टूटा है, मेरे वजह से तकलीफ़ हुई है, मेरे वजह से दर्द हुआ है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। ठीक है, ये जो पर्सन है क्लियर बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक, मुझे ऐसा फील हो रहा है। चलिए कुछ कार्ड्स निकालते हैं, जैसे कि पेज ऑफ कप्स का कार्ड क्यों है, क्या इससे क्या रिलेट कर रहे थे इनके पार्टनर, गाइड करें क्या बातें कर रहे थे। तो ये इतने ज़्यादा कार्ड्स हैं जो कि नहीं ले सकते हैं ना, तो एक एक करके कार्ड्स निकालते हैं। पेज ऑफ कप्स से क्या बता रहे थे ये इनके पार्टनर, गाइड करें एंजल्स, क्या बता रहे थे।
सेवन ऑफ कप्स। ये पर्सन बता रहे थे कि मुझे काफ़ी कन्फ्यूज़न है, शायद मैं मैच्योर नहीं हूँ, शायद मैं डिसीज़न लेने के काबिल नहीं हूँ, शायद मैं डिसीज़न सही नहीं लेता, शायद मैं कन्फ्यूज़न में आकर के कुछ और ना जो है चूज़ कर लूँ, कुछ गलत डिसीज़न ना ले लूँ। मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तो तुम मुझे बताओ, क्योंकि मुझे तो बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि ये पर्सन कन्फ्यूज़न में है, इनके पास और भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिसके बारे में ये पर्सन बातें कर रहे हैं। ये पर्सन कह रहे हैं कि यार कन्फ्यूज़न तो इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि मतलब मैं बता नहीं सकता कि कितनी ज़्यादा मुझे कन्फ्यूज़न होती है, मैं कितना ज़्यादा जो है उसके लाइफ में उसके साथ जो है ना मैं कितना ज़्यादा परेशान रहता हूँ, ठीक है, उसके लिए, और मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि इसका निचोड़ क्या होगा, ठीक है, मुझे समझ में बिल्कुल भी नहीं आ रहा है कि इसका निचोड़ क्या होगा, क्यों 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 मैं इत, इस, इतना ज़्यादा जो है ना परेशान हूँ, क्यों मैं इतना ज़्यादा तकलीफ़ में हूँ, क्यों मैं इतना ज़्यादा जो है एकदम से कंफ्यूज हो रहा हूँ, अपने डिसीज़न को ले ले क्यों नहीं पा रहा हूँ। तो देख लो कार्ड्स आ गए इतने ज़्यादा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि क्यों ऐसा होता है, क्यों ही क्यों आप अपने लाइफ में डिसीज़न नहीं ले पाते हो, ठीक है ना। ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि ये पर्सन को काफ़ी मुश्किल होता है, और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन ये भी कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आप इनके लिए सीरियस नहीं हो, ठीक है। The emperor की एनर्जी, सेवन ऑफ कप्स के साथ आया है द एम्परर की एनर्जी, जो कि बता रहा है कि ये बहुत ज़्यादा अपने माइंड को कंट्रोल कर रहे हैं। ये पर्सन कह रहे हैं कि मैं अपने माइंड को ना बहुत कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अपने माइंड को, अपने दिल को एकदम से शांत रखने की कोशिश कर रहा हूँ और शांत रखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा दिल जो है ना इस तरीके से ना मचले, मेरे दिल में ये तरह तरह के ख्याल बिल्कुल भी ना आए, मेरे दिल में जो है फालतू की चीज़ें तो बिल्कुल भी ना आए। मैं अपने दिल को संभाल के, सोच करके, संभल करके सब कुछ करना चाहता हूँ, सोच संभल के सारी चीज़ें करना चाहता हूँ। मैं ऐसा नहीं है कि मैं दिल को तोड़ना चाहता हूँ और दिल को तोड़ के उसके साथ है ना ऐसा उसको तकलीफ़ नहीं देना चाहता हूँ। मेरे दिल की ये दुआ है, है ना, तो मैं उसे तकलीफ़ तो बिल्कुल भी नहीं देना चाहता हूँ। और देखो मैं अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन नहीं संभल पा रहा हूँ मैं। Page of sorry four of swords का कार्ड है। ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि इन्होंने ना जब अपनी पूरी जर्नी को देखा है तो इनको रियलाइज़ हुआ है कि किसने कितना दिया है, यानी कि इस रिलेशनशिप में इक्वल गिव एंड टेक नहीं हुआ है, बिल्कुल भी नहीं हुआ है। मैंने थोड़ी सी कोशिश की तो उसने बहुत ज़्यादा कोशिश की, मैंने थोड़ा सा उसको प्यार दिया तो उसने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार दिया। तो इस थोड़े ज़्यादा में थोड़े ज़्यादा में कहीं ना कहीं हमारा रिलेशन अनबैलेंस्ड हो गया है। मैं सब कुछ देख पा रहा हूँ, मैं सब कुछ फील कर पा रहा हूँ कि ये मैंने क्या कर दिया, ये ये मुझे नहीं करना चाहिए था, ऐसा मुझे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था, ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए क्योंकि हालात जो है ना सही नहीं है अभी जो चल रहे हैं ना, काफ़ी कंफ्यूजिंग वाली है। और जो भी है अभी हालात नहीं है कि मैं उसको कुछ समझा पाऊँ, वो मुझे कुछ समझा पाए। सच में मैं, मुझे भी उसकी बातें नहीं सुनी है और उसे भी मुझे मेरी बातें नहीं सुननी है, बिल्कुल भी नहीं सुननी है, मुझे पता है। ओके, टेम्परेंस की एनर्जी है यहाँ पे थ्री ऑफ वॉन्ड्स के साथ। ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि जो पर्सन है बातें कर रहे हैं कि हम दोनों के बीच में दूरी ज़रूर आई है, हम दोनों के बीच में दूरी या फिज़िकल डिस्टेंस ज़रूर आया है, लेकिन मेंटली डिस्टेंस तो बिल्कुल भी नहीं आया है। मैं मेंटली उससे जो है ना बिल्कुल भी दूर नहीं हुआ हूँ, बिल्कुल भी नहीं। दूर होने का कोई बात ही नहीं है, दूर होने वाली कोई बात नहीं है। मैं उसे दूर होना ही नहीं चाहता, मैं उसे मेंटली फिज़िकली एकदम से जुड़ना चाहता हूँ और जुड़ा रहना चाहता हूँ, जुड़ा रह करके उसके साथ जो भी है ना वो करना चाहता हूँ। मैं उससे दूर जाके करूँगा क्या, मैं उससे दूर जाके आखिर करूँगा क्या? ऐसा ऐसा कुछ नहीं हो सकता है कि हम दोनों अलग हो जाएं और हम दोनों एक दूसरे के बारे में सोचें ही ना, ऐसी तो हो ही नहीं सकती है बात। मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता, मेरे सामने वो सारी चीज़ें आए मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। दूर होने का तो नाम भी नहीं है मेरे पास, मैं दूर नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक दूर रहा ना तब तक बहुत सारी कुछ चीज़ें समझ गया मैं, बहुत सारी चीज़ें। Ten of swords, sorry two of swords का कार्ड है। ये पर्सन ये बातें कर रहे हैं कि यस एट ऑफ सॉर्ड्स, ये पर्सन ने बहुत तकलीफ़ दी है आपको, बहुत दर्द दिया है। ऐसा दर्द, ऐसी तकलीफ़ नहीं देनी चाहिए, किसी भी इंसान को इतना ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देना चाहिए। कहता है ना कि जो सर्प होता है ना उसको जितना छोड़ छेड़ते हो ना आप तो वो डसता ज़रूर है आपको, लेकिन आप उसे नहीं छेड़ते हो तो वो आपको डसता नहीं है, वो सीधे चला जाता है जहाँ जाना होता है। तो बात वही है कि आपके पार्टनर जो है ना, आपके पार्टनर यहाँ पे डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं और यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं ये पर्सन डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं। मुझे जहाँ तक लगता है कि आपके गुस्से से डरते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं। और ये पर्सन का ये भी दिख रहा है जैसे कि आपका गुस्सा काफ़ी ख़तरनाक वाला गुस्सा होता है, आप नहीं देखते हो कि क्या है क्या नहीं है, क्या टाइम हो रहा है क्या नहीं, जो मतलब बरस पड़ो एकदम से, सीधे सीधे से बरस पड़ो, ठीक है, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ओके, सो अब आपके लिए कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि क्या कार्ड्स आपके पार्टनर के लिए कार्ड निकालते हैं, मतलब कि उनके जो दोस्त हैं उनके लिए कार्ड निकालते हैं। सॉरी, आप लोगों की रीडिंग करती हूँ ना तो कंफ्यूज हो जाती हूँ। ओके, गाइड करें एंजल्स, देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं। उनके दोस्त ने क्या कहा है। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड, ओके ठीक है, यहाँ है मेरे पास द हर्मिट, ओके ठीक है, the world, okay The hanged man, okay, three of wheel का card, okay, bottom of the deck है यहाँ पे नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स। तो देखिए मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है आपके कार्ड्स में आपके पार्टनर, देखो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि एक पर्सन जो भी हैं, जिनसे भी ये पर्सन डील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यार सच में तू उससे इतना प्यार करता है, तुझे उसके साथ इतनी ज़्यादा अटैचमेंट है, तेरा इमोशनल सॉरी इमोशनल कनेक्शन उसके साथ ज़्यादा है, इमोशंस काफ़ी ज़्यादा हैं तेरे उसके साथ, तू इमोशनली उससे जुड़ा हुआ है, तू इमोशनली उससे इतना ज़्यादा जुड़ा हुआ है, इतना ज़्यादा तू प्यार करता है कि बस वो है तो सब है। मुझे जहाँ तक लगता है, मैंने जितना ऑब्जर्व किया है ना, मुझे लगता है कि वो तेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट है वो तेरे लिए। और वो जो मिल जाएगी ना, सच में तू सबको भूल जाने वाला है, मुझे जहाँ तक लगता है ना, क्योंकि जो तू इस तरीके की बातें कर रहा है कन्फ्यूज़न की, मुझे कन्फ्यूज़न उसकी तरफ से नहीं लेकिन तेरे तरफ से ज़रूर नज़र आ रही है, पता नहीं क्या है, बट तू पता है बहुत इमोशनल हो रहा है, बहुत इमोशनल, क्योंकि तू जिस तरीके से बातें कर रहा है ना, उस तरीके की बातें हर कोई नहीं करता है, ठीक है। तू प्रैक्टिकल बन, ठीक है। तुझे लगता है कि तेरा उसका जो कनेक्शन है, जो भी कनेक्शन है, तेरा बहुत स्पिरिचुअल कनेक्शन है और तुझे स्ट्रॉन्ग सी वाइब फील होती है, तूने तुझे यही लगता है ना, तुझे लगता है कि वो मेरा पास्ट लाइफ लवर है या फिर कनेक्शन है मेरा, कुछ तो ऐसा है, कुछ ऐसा है, ठीक है, जिसको लेकर के तू काफ़ी कन्फ्यूज़न में है, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाली एनर्जी है, लेकिन तुम कर सकते हो, ठीक है। तुम्हारे मन में जो भी बातें हैं तुम दिल खोल के बातें कर सकते हो। और मुझे जहाँ तक लगता है ना, तू उसके लिए पॉजिटिव काफ़ी ज़्यादा है, तू उसके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, काफ़ी पॉजिटिव भी है, मुझे ये भी दिख रहा है। मुझे ऐसा लगता है ना कि तू तू बस उसके साथ को जीना चाहता है, क्योंकि तेरा एक कहते हैं ना कि जैसे कि हमने सपना देख लिया कि हाँ ये मेरा पार्टनर बनेगा, ये मेरा पार्टनर बनेगी, है ना, और उसी के साथ हम रहना काफ़ी ज़्यादा अच्छा हमें फ़ील होता है, तो वो तू करना चाहता है, मुझे जहाँ तक लगता है। और मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ, देख पा रही हूँ कि तू जो कर रहा है ना, बहुत इमोशनल होके कर रहा है। तो तू ठीक है, तुझे वो चाहिए, तू उसे तू चाहिए, दोनों को एक दूसरे को चाहिए, ठीक है, लेकिन तुम बातें तो समझो, तुम बातें तो करो, बातें करोगे तब तो बातें आगे बढ़ेंगी, बातें ही तुम लोग नहीं करते हो तो बातें कहाँ से आगे बढ़ेंगी। तुम्हें सोचना चाहिए, तुम्हें समझना चाहिए, तुम्हें थोड़ा सा टाइम लेना चाहिए, तुम्हें टाइम ले कर के बातें करनी चाहिए, है ना। देखो तुम लोगों का कनेक्शन जो भी है, जैसा भी है, लेकिन उस कनेक्शन के ऊपर फोकस तो करो, उस कनेक्शन को जानो तो सही। मुझे जहाँ तक लगता है ना कि तुम्हारी तरफ से कोई ना कोई कमी ज़रूर है। देखो बुरा मत मानना, लेकिन जो भी है ना, मुझे यूनिवर्स का दिया हुआ सब कुछ लग रहा है। यूनिवर्स की तरफ से जो भी है, जैसा भी है ना, यूनिवर्स की तरफ से किया कराया है, ठीक है। तुम्हें लगता है कि तुम सही हो, तुम्हें कभी लगता है कि तुम गलत हो, तुम अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, तुम्हारी लाइफ स्टक हो गई है। क्यों हो गई है तुम सोचते हो कभी? तुम सोचते हो? अगर तुम्हें नहीं सोचना है ना तो तुम बोलो, तुम सोचते हो, तुम विजुअलाइज करते हो, सिर्फ सपने देखते हो और तुम सिर्फ उसका इंतज़ार कर रहे हो कि वो तुम्हारी लाइफ में आ जाएगी, आ जाएगी, आ जाएगी। ठीक है, आ जाएगी, एक पल को मान भी लूँ, लेकिन इंतज़ार भी इंतज़ार की तरह होता है। पूरी ज़िंदगी कोई किसी का इंतज़ार नहीं करता है। किसी का इंतज़ार या किसी का जो धोखा होता है ना, बर्दाश्त नहीं होता है। देखो वक्त के साथ बदलना पड़ता है खुद को, तो अपने आप को भी वक्त के साथ बदलो, अपने आप की एनर्जी को भी बदलो, अपने आप को थोड़ा सा बदलो, थोड़ा सा देखो कि क्या है क्या नहीं है, क्या हो सकता है। मुझे जहाँ तक लगता है कि तुम्हें ट्राई करना चाहिए इस रिश्ते के लिए, इस पर्सन के लिए, जो भी तुम कर सकते हो वो तुम करो, ठीक है। क्योंकि मुझे लगता है ना कि तुम्हारा इसके साथ जो रिलेशन है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। तुम्हारा रिलेशन काफ़ी बेहतरीन हो सकता है, बन सकता है, तुम कर सकते हो, तुम इस रिलेशनशिप में हर एक चीज़ कर सकते हो, बहुत ही क्लैरिटी के साथ कर सकते हो, ठीक है। अगर तुम्हें मेरी एडवाइस माननी है तो अपनो, तुम अपने रिलेशनशिप पे वर्क करो, ठीक है। इस रिलेशनशिप को छोड़ो नहीं, इस रिलेशनशिप को छोड़ना बेवकूफ़ी होगी, तो तुम छोड़ो नहीं इस रिलेशनशिप को। सो, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है ज़्यादातर, ठीक है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? गाइड करें एंजल्स। ओहो, इतनी ज़्यादा कार्ड्स, इतनी ज़्यादा कार्ड्स हमें नहीं चाहिए। नाइन ऑफ कप्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? Okay, ten of swords. Hmm, after breakup जो दर्द हुआ है, जो तकलीफ़ हुई है, ये पर्सन उसी के बारे में बात कर रहे हैं कि देखो तुम्हारा ब्रेकअप हो जाना, तकलीफ़ में आना, काफ़ी मुझे पता है कि काफ़ी अलग एनर्जी है, काफ़ी ज़्यादा अलग है। तुम्हारा दिल टूटा है, बहुत बुरी तरीके से दिल टूटा है, कोई आसान बात नहीं है, कोई ऐसी वैसी बात नहीं है कि जिसको हल्के में लिया जाए। बात तो ठीक है कि तुम उसके लिए सीरियस हो रहे हो, अब अब अपने अंदर तुम बदलाव कर रहे हो, तुम तुम उसके फीलिंग्स को, उसके इमोशंस को पहचान पा रहे हो। बदलाव लाना ज़रूरी है क्योंकि देखो तुम कहीं ना कहीं अपने ईगो में ना सब कुछ गवा बैठोगे। तुम्हारा ईगो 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 के जैसा होना चाहिए, ज़्यादा भी ईगो नहीं होता है, है ना। ज़्यादा भी ईगो इंसान के लिए हानिकारक होता है, तो वही ईगो तुम्हारा हानिकारक है, ठीक है। तो वो अपने आप के ऊपर हावी मत होने दो अपने ईगो को, क्योंकि तुम्हारा ईगो तुम्हारी जान ले सकता है, है ना। तो अपने ऊपर किसी को हावी मत होने दो। एस ऑफ कप्स का कार्ड है।
मुझे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि देखिए आपके जो पार्टनर है ना, आपके साथ जो रिलेशनशिप है, देखिए इस पर्सन को सजेशन ये दिया जा रहा है कि तुम्हें न्यू बिगनिंग करनी चाहिए। ब्रेकअप हो गया है तो क्या हुआ, तुम्हें एक न्यू बिगनिंग करनी चाहिए इस रिलेशनशिप में। तुम्हें आगे बढ़ने की हिम्मत भी होनी चाहिए, तुम्हें आगे बढ़ने की चाहत रखनी चाहिए। तुम, तुम्हें एक एक करके एक एक करके रिलेशनशिप को जो है ना यहाँ पे स्टार्ट करना चाहिए। कहीं ना कहीं जो है ना यहाँ पे तुम्हें स्टार्ट करना होगा, तुम्हें स्टार्ट करना होगा, तुम्हें करना ही होगा, ठीक है। जो तुम करना चाहते हो वो तुम करना, लेकिन अभी फ़िलहाल तुम उसके साथ प्यार से पेश आ सकते हो, प्यार से तुम उसके साथ डील कर सकते हो। और मुझे लगता है कि तुम, तुम्हारा प्यार पाने के लिए वो भी बेताब हो रही होगी, वो भी बेताब हो रहा होगा, ठीक है। तो तुम्हें मेरे ख्याल से जो बातें मैं कह रहा हूँ ना तुमसे, वो मान लेनी चाहिए। सारी की सारी बातें तुम्हें माननी चाहिए। तुम न्यू बिगनिंग करो। टावर की एनर्जी है, देखो बदलाव लाना पड़ेगा तुम्हें, अपने अंदर जो है बदलाव तो लाना पड़ेगा। और जो भी है दूसरों की बातें सुन करके तुम क्या डिसीज़न लेते हो, दूसरे ही तुम्हारा घर भी तोड़ते हैं और तुम्हें आबाद भी करते हैं। तो दूसरों की बातों सुन करके तुम अपना एक्शन डिसीज़न लेना चाहते हो तो लो, लेकिन सोच समझ के लेना, क्योंकि ये तुम्हारे लिए अच्छा भी हो सकता है और काफ़ी बुरा भी हो सकता है। कुछ ऐसा भी हो सकता है जो तुम, तुम, जो तुमने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, ठीक है। तो तुम अपना सोच करके समझ करके जो भी एक्शन लेना है वो लेना, क्योंकि एक्शन लेना तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, तुम्हारे लाइफ में जो चल रहा है ना उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं कहूँगा ना कि तुम्हें सोच समझ के जो भी है एक्शन है, जो भी डिसीज़न तुम्हारा रहेगा वो लेना चाहिए। और, अ, तुम्हारा एक्शन और तुम्हारा डिसीज़न ही सब कुछ रहेगा, ठीक है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के अनुसार से कि यस, आपके पार्टनर को ना आ, इनको सजेशन दिया जा रहा है कि तुम तकलीफ़ में मत रहो, तुम दर्द में मत रहो, अपने आप को निकालो यहाँ से, अपनी तकलीफ़ों से अपने दर्द को बाहर निकालो, ठीक है। और यहाँ पे घुटन सी महसूस हो रही है या जो भी महसूस हो रहा है तुमको उससे बाहर निकलना पड़ेगा। तुम्हारे पास रास्ता बस वही है कि तुम्हें अपनी लाइफ में आगे बढ़ना होगा और कुछ नहीं, ठीक है। तुम अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, दूसरों का क्या है क्या नहीं है दूसरों का तुम छोड़ दो, ठीक है। अपने बारे में सोचा करो, ठीक। वो थर्ड पार्टी में है नहीं है ये सोच करके तुम अपना दिमाग ख़राब कर रहे हो, तो तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए, तुम्हें इस रिलेशनशिप में मेहनत करना चाहिए और जानने की कोशिश करना चाहिए अपने पार्टनर को। अपने मन में जितनी भी, जितनी भी निगेटिविटी है ना, उस निगेटिविटी को निकालो और अपने आप को बैलेंस करो, ठीक है। तुम अपने आप को हील करोगे ना तब जाके तुम अपनी लाइफ में कुछ कर भी पाओगे। तुम अपने आप को हील नहीं करोगे तो कहाँ से कुछ कर पाओगे? कुछ कर पाओगे? आज तक कोई कर, कर पाया है जो हील नहीं हुआ है वो कुछ कर पाया? कुछ भी नहीं कर पाया है। तो तुम्हें अपनी लाइफ के लिए डिसीज़न लेना पड़ेगा, ठीक है।
चलिए देखते हैं कि आपके जो पर्सन है ना, गाइड करें, ये मानेंगे इन लोगों का जो है एडवाइस या नहीं मानेंगे, देखते हैं कार्ड्स। ओके, गाइड करें, क्या मानेंगे ये जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, इनके पार्टनर अपने दोस्तों की बातें मानेंगे? वाओ, यस यस यस, ये पर्सन मानने वाले हैं, ठीक है। ये पर्सन मानेंगे पूरी तरीके से, जो भी बात, जो भी इनको सजेशन दिया गया है, इनको बहुत अच्छा लगा है वो सजेशन, और उसी सजेशन के अनुसार से ये पर्सन चलने भी वाले हैं। उसी सजेशन के अनुसार से यस, ये जो पर्सन है ना, ये चलने वाले हैं, क्योंकि इनको लगता है कि यस, जो भी बंदा दे रहा है ना सजेशन, वो काफ़ी अच्छा दे रहा है, काफ़ी बेहतर दे रहा है, ऐसा सजेशन दे रहा है जिससे उसकी ज़िंदगी में कभी कभी अंधकार नहीं आएगा, हमेशा उजाला रहेगा, हमेशा, ठीक है। और यस, क्लैरिटी आ चुकी है इनको, इनको समझाने के बाद से जो है ना, इनके दिल दिमाग में काफ़ी क्लैरिटी आई है आपके लिए, काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी, इतनी क्लैरिटी आ चुकी है कि मतलब ये पर्सन आपको छोड़ के तो कहीं जा नहीं रहे हैं, आपको छोड़ के तो कहीं भी नहीं जा रहे हैं आपके पार्टनर, कहीं भी नहीं जा पाएंगे, कहीं भी जाने का कोई मतलब नहीं बनता है। यहाँ पे दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है कहीं भी नहीं जाने वाले हैं। और यस, ये पर्सन को बहुत हद तक क्लियर हो चुका है, बहुत हद तक क्लियर हो चुका है कि आप इनके लिए क्या हो, कौन हो और कितना सपोर्ट करोगे। फोर ऑफ व्हील का कार्ड क्लियर बता रहा है कि यस, ये पर्सन अब अपने रिश्ते के ऊपर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, ज़्यादा ही फोकस करेंगे और अपने रिश्ते को बचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ऐसी जो पर्सन है ना, अपने रिश्ते के बारे में बहुत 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 पॉजिटिव हो रहे हैं, रिश्ते को लेकर के काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी आ रही है। ऐसा दिखता है जैसे कि ये पर्सन आपको लेकर के एक अपना मन बना चुके हैं कि ये मुझे यही करना है, मुझे यही करना है। इनके दिल दिमाग में कुछ बातें हैं जो कि बैठ गई हैं और वो बैठे बातें बैठाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जजमेंट की एनर्जी आई है। यस, आपके पार्टनर जो है ना, जजमेंट की एनर्जी के अनुसार से अपने आप में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बदलाव लाने के बारे में भी जो है सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि इनको कहा गया है कि तुम अपने ईगो एटीट्यूड में थोड़ा बदलाव लाओ, थोड़ा सा चेंज लाने की ज़रूरत है, ठीक है। थोड़ा सा चेंज लाओगे तब जाके तुम्हें तुम्हारी लाइफ में बहुत कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो पर्सन है ना, काफ़ी ज़्यादा अंदर से पॉजिटिव हैं, काफ़ी पॉजिटिव भी हैं। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स, ये पर्सन आपके मैसेज का, आपकी कॉल का वेट कर रहे हैं और ये पर्सन बातें मानने वाले हैं। टेन ऑफ सॉर्ड्स, आज जो है आपको आज शाम बहुत आपके पार्टनर की याद आ रही होगी और आपके पार्टनर को भी आपकी बहुत याद आ रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आज की शाम आपके पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आपका इंतज़ार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बाकी किसी की एनर्जी मुझे नज़र नहीं आ रही है, जो कि बहुत ही अच्छी एनर्जी है, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है कि ऐसी ये पर्सन सारी बातें मानने वाले हैं, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है आपके लिए, ठीक है। अगर आप मुझसे टारो रीडिंग या कुंडली रीडिंग या कोई रेमेडी, कोई रिचुअल लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर है और स्क्रीन पे भी नंबर आ रहा है। और इसके बाद वाले भी वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि वो आपके लिए बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज जो है हम देखने वाले हैं कुछ स्पेशल चीज़ों के बारे में। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने ब्रेसलेट्स रखे हैं, यहाँ पे पेंडेंट रखा है, यहाँ पे हाथ में रिंग लिया हुआ है, तो इसकी बेनिफिट्स की हम बात करेंगे। तो सबसे पहले ये जो रिंग है इसकी बात करते हैं। ये जो रिंग है स्पेशली मेरे क्लाइंट के लिए बनाया गया है, जिन्होंने ऑर्डर किया था, और ये ऑर्डर पे ही बनता है। जब वो लोग ऑर्डर करते हैं तब हम इसको बनाते हैं, और हर क्लाइंट का स्टोन सेम नहीं होता है, स्टोन के अलग-अलग रूप बदलते रहते हैं, यानी कि जो स्टोन उनको सूट करेगा हम वही देंगे, ठीक है। मेरे क्लाइंट की परेशानी जो जो थी उस उसके निदान के लिए इस रिंग में जो है वो एनर्जी डाली गई है, वो चीज़ें डाली गई हैं जिससे उनको कभी कोई प्रॉब्लम ना आए। ये अकाल मृत्यु से बचाता है, ये जो रिंग है अकाल मृत्यु से बचाएगा। आपकी हेल्थ के लिए होगा, आपके लाइफ में कभी भी आपके जो विरोधी होते हैं वो आपके खिलाफ उठ के खड़े नहीं होंगे, ठीक है, इस रिंग की मदद से। इसमें कुछ ऐसा किया गया है। ये जो रिंग है आपको हमेशा पॉजिटिव रखेगा, आपके मन को शांत करेगा। आपकी लव लाइफ हो या फिर आपका मैरिड लाइफ हो जिसमें थर्ड पार्टी भी इंक्लूड हो गई हो, है ना, जितनी भी प्रॉब्लम है लव रिलेटेड या मैरिज रिलेटेड, उन सबको ये निदान करेगा, यानी कि ख़त्म करेगा, ठीक है, उन सारी प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। साथ ही साथ ये जो रिंग है आपके ऊपर कभी कोई ब्लैक मैजिक नहीं कर पाएगा, कभी कोई भी ब्लैक मैजिक नहीं कर पाएगा। कब? जब आप इसको धारण किए रहेंगे तब। अगर आपने अपनी बॉडी से निकाल करके इसको रख दिया कुछ दिनों के लिए, ठीक है, तो, तो आपके ऊपर कोई ब्लैक मैजिक कर सकता है। जब तक ये आपके पास रहेगा आपके पास कोई आपका बाल बाका नहीं कर सकता है। एक्सीडेंट से बचाएगा ये आपकी किसी भी सूरत हाल में, किसी भी सूरत में, ठीक है, आपकी ये हेल्प ज़रूर करेगा। ये जो रिंग है ना इतना इफ़ेक्टिव है कि कहीं ना कहीं से आपके लिए कुछ ऐसा ला के खड़ा कर देगा जो कि आपकी हेल्प करेगा, ठीक है। अगर कहीं आप मुसीबत में बाई चांस फंस गए और वहाँ से आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप कैसे निकलें, कैसे निकालें अपने आप को, तो उस हाल में ये जो रिंग है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आपके पास आप पैसे अर्न करते हो और आपके पास बचता नहीं है, हमेशा पैसे खर्च होते रहते हैं, बेफुजूली खर्च होते रहते हैं, उसके लिए भी जो है ये रिंग है। मैंने कहा ना एक रिंग फ़ायदे हज़ार, बहुत सारे फ़ायदे हैं। और मैं आपको रिंग का जो है दिखवा देती हूँ। ये देखिए स्टोन नहीं है ये अंदर से, है ना, दिख रहा है आपको? ये क्या है, नीचे से जो है ना सिल्वर डाला गया है, सिल्वर, ये पूरा सिल्वर का कोटिंग हुआ है, पूरा का पूरा सिल्वर का कोटिंग है ये, ठीक है। तो सिल्वर और यहाँ पे ये भी सिल्वर, ये सिल्वर की रिंग है, ठीक है। ये सिल्वर हम देते हैं, हम बनाते हैं तो हम सिल्वर में ही बना के देते हैं। और ये स्टोन देते हैं। स्टोन के नीचे स्टोन इतना उठा हुआ है, क्यों उठा हुआ है? क्योंकि इसके नीचे ही सारा काम करके दिया गया है। आप इस रिंग को पहनते हैं तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इस, इस रिंग का मतलब क्या है। क्यों? क्योंकि उसको लगेगा कि ये मामूली सी रिंग है, क्या फ़र्क पड़ता है। ये मामूली सी रिंग नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव। आपको कोई भी कोई भी बुरी नज़र या प्रोटेक्शन के लिए आपके लिए ये बेस्ट है। रक्षा कवच इस रिंग का नाम ही है, रक्षा कवच रिंग, ठीक है। तो रक्षा कवच रिंग अगर आप इसको चाहते हैं लेना, मनी के लिए, हैप्पीनेस के लिए, जॉब के लिए, अबंडेंस के लिए, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है आपको, तो आप रिंग में उसको बनवा सकते हैं कि आपकी एक एक रिंग और आपके फ़ायदे हज़ार, ठीक है। तो फ़ायदे हज़ार मुझे दिख रहे हैं, ठीक है। मैं यहाँ के, मैं ये ये बता पाऊँगी आपको कि यस यस ये जो रिंग लेना है बहुत बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए, बहुत बेनिफिशियल, ठीक है। अगर आप ये रिंग नहीं लेना चाहते हैं क्योंकि ये रिंग कॉस्टली होता है, ठीक है, ये रिंग कॉस्टली है, मैं आपको क्लियर बता देती हूँ कि ये रिंग कॉस्टली है, ठीक है। लेकिन इसके बेनिफिट इतने हैं कि आपको इन ब्रेसलेट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हज़ार ब्रेसलेट कोई नहीं पहन सकता, एक रिंग पहन ले, है ना, तो काफ़ी है, ठीक है। लेकिन अगर आप थोड़े से कम रेंज में ही जाना चाहते हैं तो आप ये ब्रेसलेट ले सकते हैं। ये ब्रेसलेट किस लिए है? जॉब के लिए, हैप्पीनेस के लिए, आपके हार्ट चक्रा को हील करेगा। जॉब से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम है, मनी से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम है, इसके लिए है ये, ठीक है। आपकी लाइफ में ग्रोथ नहीं हो रहा है, बिजनेस में ग्रोथ नहीं हो रही है, आपको कोई सही रास्ता नहीं दिख रहा है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि आपको अपनी लाइफ में क्या करना है, ग्रीन एवेंचुरिन ब्रेसलेट ले सकते हैं आप। रोज़ क्वास ब्रेसलेट जो कि लव लाइफ के लिए होता है, बिछड़े हुए लोगों को फिर से वापस लाना, ये ब्रेसलेट का काम है। इसको एक्टिवेट करके दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है लव लाइफ के लिए स्पेशली होता है, आपको अपने खुद से लव करना सिखाता है, आपकी हीलिंग करता है, आपके चक्रास को हील करता है, आपकी लाइफ में जितनी लव लाइफ में प्रॉब्लम है, है ना, उस प्रॉब्लम को ख़त्म करता है। जितनी की मतलब कि अगर थर्ड पार्टी भी हुई ना, तो उससे भी जो है आपके पार्टनर को दूर करता है ये रोज़ क्वास का ब्रेसलेट, ठीक है। और ये एवल आई ब्रेसलेट है, एवल आई ब्रेसलेट एंड पेंडेंट दोनों आपको मिल जाएगा। तो ये जो ब्रेसलेट है एंड पेंडेंट है, ये क्या वर्क करता है, तो आपको निगेटिविटी से बचाता है, निगेटिव ऊर्जा से बचाता है, आपके निगेटिव माइंड को पॉजिटिव करता है, निगेटिविटी से निकाल करके आपको बहुत हाई लेवल का जो है फील करवाता है, बहुत हाई लेवल का। और आप जो है एकदम से मतलब होता है ना जैसे कि झूम जाओगे, इसके, इसको पहन करके आप झूम जाओगे। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल, इतना ज़्यादा बेनिफिशियल कि मतलब मैं बता नहीं सकती आपको। इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आता है इसका, इतना अच्छा रिजल्ट आता है इसका। जो लोग लेते हैं ना वो अपने घर में सबको पहनाते हैं, तो आप भी अपने घर में सबको पहना सकते हैं, क्योंकि किसी को बुरी नज़र ना लगे, किसी का माइंड जो है स्ट्रेस में ना रहे, सबका माइंड अशांत होता है घर में, तो आप ये ये वाला लीजिए, ठीक है, ठीक है ना। तो आप ये ब्रेसलेट को यूज़ कर सकते हैं। आप लोग जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, जो लोग भी लेना चाहते हैं, स्क्रीन पे नंबर है, इस नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवाइए। और भी बहुत सारे ब्रेसलेट्स हैं, मैं आपको धीरे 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 सारे ब्रेसलेट के बारे में जानकारी देती रहूँगी, ठीक है। लेकिन ये बेस्ट रिंग है, अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में रीडिंग में। <laughs> तब तक के लिए बाय बाय।